हारे कृष्णा and गूद मॉनिंग दियर स्टुडेंट्स आज के आपनी क्लास का जो पहला सब्जेक्ट है वो है हिंदी ओकी और हिंदी सब्जेक्ट में आज हम सिलेबस रक्षीट का पार्ट फॉर इसमें प्रेश नमबर पॉस्टे नीचे द异गई रेखाएं बनाई है आपको जो नीचे रेखाएं दे गई हैं उनको आपको बनाना है सबसे पहले रेखा है आधा गोला जिसको हम बोलते हैं circle बुलते हैं English में, आपको यहाँ पर two dot के उपपर बनाना है, फिल रेखा है, आड़ी रेखा प्लस खड़ी रेखा, इसको आपको trace करना है, और फिल यहाँ dot के उपपर बनाना है, पहले क्या करेंगे, आप आड़ी रेखा बनाएंगे, और फिर खड़ी रेखा, e just a number 2, समान अक्षरों को मिलाईए, एक जैसे अक्षरों को आपस में आपको मिलाना है, यह अक्षर a है, यहाँ सामने देखिए का ओ का लिखा है? ई लिखा है, इन दोनों को आपस में मेंच कर देज़े, फिर यह अक्षर आ है आम का अम यहाँ पर भी आपको आ आम की अले अक्षर से दोनों एक जिसे अक्षरों को समान अक्षरों को मिलाना है प्रैस नमबर 3 दिये गए चित्र में रंग भरिये जिसमें अक्षर अ लिखा है आपको उस चित्र में रंग बनना है जिसमें रंग बनना है जिसमें अक्षर अलखा हुआ है यह अनार का पिच्चर है यह आम का पिच्चर है और अनार राले पिच्चर में हमको कलर करना है अनार कुन से कलर का होता है? रेड कलर का, लाल रंग का तो आपको अनार में लाल रंग भरना है पिच्चर चित्र थोड़ा छोटा है तो आप ध्यान दखेंगे कि आउटलाइन से कलर बाहर नहीं जाए तो यहाँ पर इसकी छोटी-छोटी पतियां में दी हुई है उसमें आपको ग्रीन कलर करना है प्रश नमबर 4 समान चित्रों को मिला लिए एक जैसे दिखने वाले चित्रों को आपस में आपको मिलाना है यह अनार का चित्र है यहां सामने देखिए अनार का चित्र कहा है यह दोनों अनार की चित्रों को आपस में मिला दीजिए यह आम का चित्र है आम की चित्र को आम की चित्र के साथ मिलाना है यह सेव फल है सेव का चित्र है यहां देखिए इसेव के चित्र से आपस में मिला दीजिए ओके डियर स्टुडेंट आपको हिंदी सब्जेक्ट की सिलेबस वक्षीत का पार्ट पोर आज ऐसे ही सौल करना है और फिर वर्ग का पिक मुझे सैन करना है ओके बच्चों हरे गृष्णा